नमस्कार दोस्तों, नई वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। भारत के संविधान के सीरीज का ये Part-2 है और आइए अब शुरू करते हैं और अपनी नॉलेज को परख लीजिएगा और आप comment करके जरूर बताते रहिए कि कितने आपके क्वेश्चन ईमानदारी से सही हो रहे हैं, अपने आप को चेक कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, तो पार्ट 1 में गाइज हमने 25 क्वेश्चन कर लिए थे, 25 क्वेश्चन, अ, 25 सीरियल नंबर 25 तक हमने क्वेश्चन कर लिए थे। अब हम 26वें से स्टार्ट करेंगे यहाँ पर। तो इसमें पहला क्वेश्चन हो जाता है गाइज, निम्न में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करते हैं? ये है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं राष्ट्रपति के पैटर्न से जो आते हैं। तो राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति किसकी निम्न में से नियुक्ति नहीं करता है? तो इसमें करेक्ट आंसर होगा गाइस मुख्यमंत्री। ऑप्शन आप खुद पढ़ लें, इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको ऑप्शन पढ़ के सुनाऊं और फिर उत्तर बताऊं, इसलिए मैं डायरेक्ट उत्तर आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो मुख्यमंत्री है उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता है, उसकी राज्यपाल करता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर गाइस, भारतीय संविधान को अपनाया गया, मतलब कि भारतीय संविधान को सबसे पहले किसने अपनाया था? संविधान सभा द्वारा, गवर्नर जनरल द्वारा, ब्रिटिश संसद द्वारा या भारतीय संसद द्वारा? अब मैं आपको बता देता हूँ गाइस, उस टाइम भारत की संसद बनी ही नहीं थी जब भारत का संविधान, अ, अ, अब अपनाया जा रहा था। उस टाइम भारतीय संसद शुरू नहीं हुई थी, तो उस टाइम सिर्फ जो संविधान सभा थी वही थी। तो संविधान सभा इसका करेक्ट आंसर होगा गाइज, तो संविधान सभा के द्वारा इसको अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन है गाइज, किस राज्य में नाग-, नगर पालिका का सीमा क्षेत्र अधिसूचित करने के लिए निम्न, निम्नलिखित में से कौन सक्षम है? तो नगर पालिका का सीमा क्षेत्र अगर अधिसूचित करना है तो कौन सा सक्षम है? तो इसका गाइस सही आंसर होगा <clears throat> आंसर नंबर 1, संबंधित राज्य का राज्यपाल। तो संबंधित राज्य का राज्यपाल। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? ये आप सबका चहेता जानकार क्वेश्चन आ गया है, तो आप सबने सही टिक कर दिया होगा। 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन, ऑप्शन बी इसमें यहाँ पे आपका करेक्ट होता है। अगला क्वेश्चन है, राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने दी थी? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी तक मैंने शायद पहले इसको ऐसे टाइप का क्वेश्चन नहीं देखा था, तो मैंने भी आज जब ये कंटेंट आपका सर्च किया तो तब ये मुझे मिला। तो बहुत इंपॉर्टेंट, भारत के राष्ट्रपति, राश-, राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने दी थी? तो वो दी थी गाइज महात्मा गांधी जी ने। तो महात्मा गांधी जी ने देश रत्न की उपाधि हमारे प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को दी थी। नेक्स्ट है, भारत का संविधान लागू कब हुआ था? भारत का संविधान जो लागू हुआ था गाइस, आप ऑप्शन देके बताएं मेरे को जल्दी से जल्दी। ऑप्शन ए 26 जनवरी 1950 को हमारा देश का संविधान लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन है गाइस, निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? आपको पता है 7 सदस्य थे, उनमें से निम्न में से कौन नहीं था? ये आप नोट कर लीजिए। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, वो सदस्य इसके नहीं थे। मोहम्मद सादुल्ला, के एम मुंशी, गोपाल स्वामी अय्यर। तो 3 नाम ये हो गए आपके सामने प्रारूप समिति के जो सदस्य थे, मोहम्मद सादुल्ला, के एम मुंशी, गोपाल स्वामी अय्यर, और बाकी के नाम मैंने डिस्प्ले पे आपको लिख दिए, डी पी खेतान, के बी एल मित्रा और कृष्ण स्वामी अय्यर, ये थे। इन सातों को आप रट लीजिए क्योंकि इनमें से कोई ना कोई पूछ लेगा या निम्न में ऑप्शन दे देगा और कह देगा इनमें से कौन नहीं था। और आगे मैं इसको बता देता हूँ कि जो बी एल मित्र थे, बी एल मित्र थे, इनके स्थान पर बाद में एन माधवराज भी आ गए थे। और जो डी पी खेतान थे इनके स्थान पर गाइज टी टी कृष्णमाचारी थे, वो सदस्य बने थे। तो इनको आप जरूर रट ले, पिछले वीडियो में मैं बताया था कि आपको बताऊंगा क्योंकि इसमें ऑप्शन में आने वाला था, इसलिए तो आप इनको जरूर रट लें क्योंकि इनमें से एक क्वेश्चन आपको जरूर मिल जाएगा कि कौन इनमें से सदस्य नहीं था, इसका क्वेश्चन मिल जाएगा आपको गाइस। अगला है, अगर राष्ट्रपति का रिक्त जगह पोस्ट है वो खाली हो जाती है तो उसको कितने दिनों में भर लिया जाना चाहिए? तो इसका आपका करेक्ट आंसर होगा छः महीने के अंदर अंदर चुनाव होकर उसको भर लेना चाहिए। किसी भी विधि के लिए सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार है। किसी भी विधि के लिए अगर सर्वोच्च न्यायालय से कोई परामर्श मांगनी है तो वो कौन मांग सकता है? वो सिर्फ मांग सकता है, सिर्फ और सिर्फ भारत का राष्ट्रपति है, वो सिर्फ मांग सकता है, उसी को अधिकार है। अगला, कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? क्वेश्चनों को आप ध्यान से पढ़ें, कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो यहाँ पे जब आप ऑप्शन पढ़ेंगे तो प्रमुख की जब बात आती है तो वो आएगी राष्ट्रपति। अब आप एक और क्वेश्चन आता है कि कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो वास्तविक प्रधान होता है गाइस प्रधानमंत्री, ठीक है, प्रधानमंत्री। और अगर आता है कि कार्यपालिका का नाम मात्र का प्रधान कौन होता है तो वो राष्ट्रपति। अगला है, संविधान अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति के कार्य को संपन्न करने के लिए एक मंत्री परिषद होगी। तो आप इसको, ये जो लाइन है इसमें भी क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति के कार्य को संपन्न करने के, के लिए एक मंत्री परिषद भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत होती है? तो वो होती है चौहत्तर के अनुसार। तो आगे क्या है, तो जो परि-, मंत्री परिषद होगी उसका प्रधान किसे बनाया गया है? तो उसका प्रधान कौन होता है? उसका प्रधान प्रधानमंत्री होता है। तो मंत्री परिषद का हेड होता है प्रधानमंत्री। अगला है गाइस, भारत में किसका प्रतिनिधित्व, सॉरी, भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो लोकसभा करती है भारतीय जनता का, क्योंकि जनता से चुनकर इसमें प्रतिनिधि आते हैं, प्रत्यक्ष रूप से जनता के चुने हुए प्रतिनिधि इसमें आते हैं, तो लोकसभा भारतीय जनता का प्रतिनिधित्व करती है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व किससे लिए गए, किसके लिए हैं? मतलब जो नीति निर्देशक हैं, नीति निर्देशक तत्व जो दिए गए हैं वो किसके लिए हैं स्पेशली? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वो होते हैं राज्यों के लिए। राज्यों के मतलब राज्य, यहाँ पर जो संविधान में जो भी राज्य वर्ड आता है तो राज्य का मतलब स्टेट नहीं होता। जैसे आप कहाँ समझ लेंगे कि राज्य उत्तर प्रदेश, राज्य राजस्थान, ऐसे नहीं होता। राज्य का मतलब यहाँ पर भारतीय संविधान में देश से होता है। तो इसका सही आंसर क्या है? नीति निर्देशक तत्व किसके लिए होते हैं? सरकार के लिए होते हैं। सरकार नीति निर्देशक तत्वों को आ, आ, एक तरीके से फॉलो करना चाहिए सरकार को, ये उसमें संविधान में उसको कहा गया है, इसलिए आप देखेंगे तो भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व होते हैं सरकार के लिए।
अगला क्वेश्चन है गाइज, किसी भी राज्य का संवैधानिक प्रधान किसे कौन होता है? किसी भी राज्य का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? तो आप इसमें संवैधानिक प्रधान की जब बात आ रही है ना, तो बिना सोचे समझे टिक मत कर देना कहीं आप राष्ट्रपति टिक मार दो। इसमें राज्यों के संविधान का, राज्य का संवैधानिक प्रमुख पूछा है, तो राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है राज्यपाल, ये आप ध्यान रखें। और वास्तविक प्रमुख कौन होता है राज्य का? सीएम होता है, जो मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन है गाइस, संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप किस दिन पारित किया? संविधान सभा ने संविधान का अंतिम रूप किस दिन पारित किया था? तो आप, आपको सर्वविदित है, बुक्स में भी पढ़ा होगा, बुक्स के पीछे जो लिखा हुआ था, हमारी जो प्रस्तावना में भी लिखा हुआ है, तो वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास इसका करेक्ट आंसर है गाइस। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान एकीकृत, अधिनियमित और अंगीकृत हुआ था। ये आपने लास्ट में पढ़ा होगा संविधान की प्रस्तावना में। अगला है, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? तो ये पारित किया गया था गाइज जनवरी 22 उन्नीस सौ सैंतालीस को, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया था। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति लोकसभा भंग करते हैं, किसकी सलाह पर करते हैं या किसके तहत करते हैं, किस अनुच्छेद के तहत करते हैं, ये आप देख लीजिए। तो राष्ट्रपति कभी भी लोकसभा को भंग करेगा वो प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा, और ये अनुच्छेद पच्ची पिचासी में दिया गया है। तो इसमें आपके यहाँ पे आंसर एक, एक और क्वेश्चन बन जाता है कि जो लोकसभा को भंग करने, राष्ट्रपति लोकसभा को भंग करता है वो भारत के, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत करता है? तो वो गाइज करता है अनुच्छेद पिचासी के तहत। नेक्स्ट गाइज, भारतीय संविधान के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो प्रथम दिन की अध्यक्षता की थी सच्चिदानंद सिन्हा ने, क्योंकि उस टाइम चुनाव नहीं थे और सच्चिदानंद सिन्हा ही उसके टॉप सीनियर मोस्ट मेंबर थे, इसलिए उन्होंने की थी। उसके बाद से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी, जैसा कि आप सब लोगों को पता है। अगला क्वेश्चन है गाइस, राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संविधान में संसद में कितने लोगों को मनीनत, मनोनीत करने की व्यवस्था की गई है? तो भारतीय संविधान, राष्ट्रपति भारतीय संविधान में संसद में कितने लोगों को मनोनीत करता है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें। भारतीय संविधान में संसद में कितने लोगों को मनोनीत करता है? तो ये संसद से आप देख लें, कहीं डायरेक्ट दो और चार टिक मार के, दो और बारह टिक मार के फ्री हो जाए, नहीं, क्योंकि संसद बनती है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ये सारे मिलके संसद के अंग होते हैं। तो स्पेशली जो संसद हमारी होती है लोकसभा प्लस राज्यसभा से मिलकर बनती है। तो लोकसभा में दो सदस्य और राज्यसभा में बारह सदस्य, तो कुल चौदह सदस्यों को ये मनोनीत करते हैं। तो ये आप ध्यान रखें। तो इसका आंसर हो गया चौदह। जिनका भी गलत आंसर है ईमानदारी से जरूर बता दें आपने जो गलत किया है इसका। अगला है गाइस, संविधान में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान, संयुक्त बैठक का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत है? तो वो है गाइज ओनली रट, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अनुच्छेद 108, अनुच्छेद 108 में संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है गाइज, 106वां संविधान संशोधन और 111वां संविधान संशोधन निम्न में से किससे संबंधित थे या किससे संबंधित हैं? तो आप इसमें देखेंगे कि ये है सहकारी समिति से संबंधित, क्योंकि सहकारी समिति से रिलेटेड जो संविधान में संशोधन का जो आया था वो आया था 106वां संविधान संशोधन और 111वां संविधान संशोधन लेके आए थे। अगला क्वेश्चन है गाइस, संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? यहाँ पे जितने भी ये डिस्कस किए जा रहे हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 123 संबंधित होता है राष्ट्रपति के अध्यादेश से। तो राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 123 में है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा भाग संशोधित नहीं किया जा सकता? तो निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा भाग संशोधित नहीं किया जा सकता? तो गाइस जब मैं एक इसमें बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन थोड़ा सा डाउटफुल है, तो इसको मैं दोबारा से वेरीफाई करके इसका आंसर आपको बताऊंगा गाइस, क्योंकि इसमें मुझे थोड़ा अभी डाउट लग रहा है कि इसमें क्या आंसर होना चाहिए, क्योंकि प्रस्तावना को पहले आप संशोधित नहीं कर सकते थे, लेकिन अब प्रस्तावना को भी संशोधित कर सकते हैं, ठीक है। और राज्य के नीति निर्देशों को भी आप संशोधित कर सक-, संशोधित कर सकते हैं, और जो मौलिक अधिकार है इनको भी आप संशोधित कर सकते हैं। तो अब इसमें बचा न्यायिक समीक्षा, तो इसका आंसर अब न्यायिक समीक्षा होना चाहिए। और भी मैं इसकी मतलब आगे वीडियो आएंगे उसमें मैं इसका थोड़ा डिटेल एक बार वेरीफाई करके मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा। बाकी अभी इसका आंसर फिलहाल न्यायिक समीक्षा ही है, क्योंकि मेरे हिसाब से न्यायिक समीक्षा है, तो न्यायिक समीक्षा आप इसका आंसर टिक कर लें। अगला है गाइज, भारतीय संविधान की, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची किन रा, चार राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित है? तो छठी अनुसूची है वो guys option B Assam, Meghalaya, Tripura और मिजोरम, इन चार राज्यों के प्रशासन और उनके कंट्रोल से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है गाइज, भारत का संविधान भारत के सुप्रीम कोर्ट को केंद्र और राज्यों के बीच विवादों का निर्णय किस क्षेत्र के तहत लेने का अधिकार देता है? तो किस क्षेत्र के, किस, किस क्षेत्र के तहत लेने का अधिकार देता है? तो गाइज इसका पासवर्ड आपने नोट कर लिया, 2021 इसका पासवर्ड आपने नोट कर लिया। अब चलते हैं क्वेश्चन पर कि राज्यों के, राज्यों के राज्यपालों की केंद्र के द्वारा नियुक्ति का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो वो गाइज़ लिया गया है किस देश के संविधान से? राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान लिया गया है कनाडा के संविधान से, कनाडा के संविधान से। एक बात और बता देता हूँ गाइज़, इससे रिलेटेड ये जो कौन सा पार्ट कहाँ से लिया है, हमारे संविधान में किस देश से लिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में मैं कल आपको, इसके बारे में अगली वीडियो में जो मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, तो आप ऐसे इसको जरूर याद कर लें। इसमें से एक क्वेश्चन आपका हंड्रेड वन परसेंट मैं गारंटी के साथ कहता हूँ वो मिलने वाला है। जो वो ग्यारह पॉइंट है, दस ग्यारह पॉइंट है बस उनको, तो मैं आपको एक उसका एक अलग से एक पीडीएफ में आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, अलग से स्क्रीन पे उसका वीडियो चलाऊंगा, तो मैं कल चलाऊंगा। तो गाइज इसी के साथ ये हमारा Part-2 यहाँ पे ख़त्म होता है। और अगर आपको ये लाइक, अगर आपको ये पसंद आए तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, आपको अच्छा लगा तो शेयर करें और इसको सब्सक्राइबर चैनल को हमारे को सब्सक्राइब कर लें। ऐसी वीडियो को देखते रहिए और अगली पार्ट बहुत जल्द आने वाला है, तो इसका आप इंतज़ार करते रहें।